नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अमित यादव आपके अपने चैनल Ghar Per Hi Pathsala में दोस्तों स्वागत करता हूं। दोस्तों आईटीबीपी के अंदर जो आपकी 2018 के अंदर भर्ती निकली थी ड्राइवर के लिए, जिसके फिजिकल पीएसटी हो चुके हैं, आपकी रिटन एग्जाम हो चुका है, ट्रेड टेस्ट कुछ कैंडिडेट के हो भी चुके हैं और कुछ एक के पेंडिंग है अभी जिनका चल रहे हैं और मेरे हिसाब से आपके जो समाप्त होने को हैं। तो उसके अंदर बहुत से कैंडिडेट को क्या किया जा रहा है, फेल किया जा रहा है, डिसक्वालीफाई किया जा रहा है आपका ट्रेड टेस्ट के अंदर, जबकि उनके पास में हैवी लाइसेंस है आरटीओ का। हैवी लाइसेंस उसी का बनता है जो आरटीओ के सभी मापदंडों को पूरा कर लेता है, यानी कि जो भी कैंडिडेट आरटीओ के अंदर फाइल लगाता है हैवी लाइसेंस के लिए, वहाँ पे जो है आपका वाहन चला के जो है ट्रेड टेस्ट, वहाँ पे जो टेस्ट है वो लिया जाता है ड्राइविंग का, तब जाके जो है आपका हैवी लाइसेंस वहाँ पे बनता है। लेकिन बहुत से कैंडिडेट को आईटीबीपी के अंदर वहाँ पे जो है बाहर किया जा रहा है, डिसक्वालीफाई किया जा रहा है। तो इसके बेस के ऊपर क्या कहना है, क्या उसके अंदर फर्जीवाड़ा चल रहा है आईटीबीपी के अंदर, या उनको जानकारी नहीं है कि किस बेस के ऊपर वो डिसक्वालीफाई कर रहे हैं। तो ऐसी बहुत सी बातें जो हैं सामने आती हैं। तो एक चैनल के ऊपर मैंने देखा कि मैं उसका नाम नहीं लूँगा चैनल का, उन्होंने बताया कि जिनके पास में हैवी लाइसेंस है उनको वो डिसक्वालीफाई क्यों कर रहे हैं, यानी कि जब उन्होंने लाइसेंस लिया है, गाड़ी चला के वहाँ पे दिखाई है, तो उनको पास कर देना चाहिए। तो मेरे हिसाब से उनका कहना ये गलत है। क्यों गलत है कि अगर उनके पास में जो है हैवी लाइसेंस है तो उनका ये मतलब नहीं है कि आप किसी भी विभाग में या कहीं पे भी आप उसके लिए जो है क्वालिफाई हैं या उसके अंदर आपका नौकरी के अंदर चयन हो जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी माना है कि योग्यता जो है चयन का आधार नहीं है। यानी कि अगर आपके पास में योग्यता है तो ये नहीं है कि आपका किसी भी नौकरी के लिए चयन हो जाएगा, चाहे आपके कितने भी आपने जो है योग्यता कर रखी हो। मैं उस बात को मानता हूँ। ट्रेड टेस्ट किस बेस के ऊपर लिया जाता है? हाईवे लाइसेंस हमारे सभी के पास में होता है। क्या पता आज मैंने हाईवे लाइसेंस बनवाया है, आज मैं गाड़ी चला रहा हूँ कोई बड़ी, मैंने तीन साल गाड़ी को छोड़ दिया, तीन साल मैंने बीच के अंदर गाड़ी नहीं चलाई उसके बीच में, और फिर मैंने चार साल बाद में कोई एग्ज़ाम दिया है, उसके लिए मैं ट्रेड टेस्ट देने जाऊँ, तो क्या मैं उसी तरह की गाड़ी चलाऊँगा जो मैं पहले चलाता था? तो ये नहीं है कि आपका हैवी लाइसेंस आपके पास में है तो आपको गाड़ी चलानी आती होगी। ट्रेड टेस्ट का मतलब ये है कि कौन बंदा उनके मापदंडों को पूरा करेगा वहाँ पे, यानी कि जो वहाँ पे उन्होंने दे रखा है उन मापदंडों को कौन पूरा करेगा, जिसको अच्छे से चलानी आती होगी, जिसको अच्छे से नॉलेज होगी, उसको कोई भी ऐसा कैंडिडेट नहीं होगा जिसने वहाँ पे अच्छी तरह से गाड़ी चलाई है, पूरा जो उन्होंने पूछा वो बताया और उसको डिसक्वालीफाई कर दिया गया हो, ऐसा कोई भी कैंडिडेट नहीं है। जब वहाँ पे आप गलती करोगे, उनके सामने वहाँ पे कैमरे भी लगे होते हैं, बड़े अधिकारी भी बैठे होते हैं, वहाँ पे जब आप गलती करे, करते हैं तब आपको फेल किया जाता है, क्योंकि आपका उनसे कोई द्वेष भाव नहीं है कि आपको केवल फेल किया। आपके जो साथी हैं, कोई दूसरा कैंडिडेट है, आपका भाई है, वो उन मापदंडों को पूरा करता है जो उन्होंने करवाया है वहाँ पे, वो उन्होंने पूरा किया है तो उसको पास कर दिया। लेकिन आपसे जो उन्होंने करवाया उसके अंदर आपकी जो है मिस्टेक हो गई वहाँ पे, तो आपको जो है डिसक्वालीफाई कर दिया। तो इसलिए वहाँ पे डिसक्वालीफाई किया जा रहा है आपको। और मैं बता दूँ कि मेडिकल के लिए आपको कब तक बुला, बुलाया जाएगा, यानी कि इस भर्ती का जो है रिजल्ट कब तक आ जाएगा। तो इस भर्ती का रिजल्ट आपका जो है अप्रैल के एंड में या फिर मई के अंदर फर्स्ट वीक के अंदर दोस्तों आ सकता है। अप्रैल के लास्ट में या फिर आपका मई के अंदर दोस्तों इस भर्ती का आईटीबीपी ड्राइवर वाले का रिजल्ट आ सकता है। कट ऑफ आपकी कितनी जा सकती है? सत्तर प्लस ओबीसी जनरल कैंडिडेट और चाहे आप एससी से हो, सत्तर प्लस वाले का इसके अंदर सिलेक्शन होने के दोस्तों इसके अंदर चांसेस हैं, क्योंकि वैकेंसी इतनी ज़्यादा है नहीं, ठीक है। और कैंडिडेट को कितना बुलाया जाएगा आपको, वैकेंसी इसके अंदर कितनी बढ़ सकती हैं, तो वैकेंसी इसके अंदर इंक्रीज होने की संभावना है। कितनी भी वैकेंसी इसके अंदर बढ़ सकती हैं, पचास बढ़ सकती हैं, चालीस बढ़ सकती है, दस या बीस वैकेंसी इसके अंदर ज़रूर बढ़ेंगी आपकी, और सौ परसेंट इसके अंदर वैकेंसी बढ़ेंगी। वैकेंसी बढ़ने का आपको तब पता चलेगा कि कितने कैंडिडेट को मेडिकल के लिए बुलाया गया है। और एनिमल ट्रांसपोर्ट वालों का फाइनल रिजल्ट कब तक आएगा, क्योंकि उनके तो मेडिकल भी हो चुके हैं, बहुत टाइम हो गया है। तो उनका जो है फाइनल रिजल्ट दोस्तों इसी महीने लास्ट तक मार्च के अंदर ही आपका रिजल्ट आ जाएगा और नेक्स्ट महीने आपकी ज्वाइनिंग एनिमल ट्रांसपोर्ट वालों की आ जाएगी। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा दोस्तों सभी को।